Welcome to Technical Education.
Hello student, my name Anand Maurya. आज का हमारा लेक्चर प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन पे बेस्ड है। इससे पहले ऑलरेडी हमने एक क्वेश्चन सॉल्व किया है प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन पे, आप उसको देखना चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। आज का क्वेश्चन हमारा सर्किल पे बेस्ड है, जिसमें हमारा एक सर्किल है वो vertical plane and horizontal plane की डिफरेंट पोजीशन पे प्रेजेंट होगा, जिसमें हमें उसके प्रोजेक्शन को ड्रॉ करना होगा। तो चलिए कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं, फिर रीड करने के बाद उसे समझते हैं, फिर पहले प्रैक्टिकली एनालाइज करते हैं, फिर उसको ड्रॉ करते हैं। ओके, तो क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि एक हमारा क्वेश्चन है, एक सर्किल है जिस जिसका जो प्रोजेक्शन हमें ड्रॉ करने हैं, जिसका जो डाया है वो 55 mm है, ये हमारा डाया दे रखा है, which is perpendicular to, यहाँ पे सॉरी एक चीज मेंशन कर लेना, वर्टिकल प्लेन वो मिसिंग हो गया है। वर्टिकल प्लेन जो कि क्या है, एक वर्टिकल प्लेन से परपेंडिकुलर है और inclined at 30 degree with horizontal plane, और उसका इंक्लाइनेशन हॉरिजॉन्टल प्लेन से 30 डिग्री का है। उसके बाद नेक्स्ट कंडीशन कह रहा है कि उसका जो सेंटर ओ है वो क्या है, उसका सेंटर की लोकेशन को भी ये बता रहा है कि उसका सेंटर जो है वो 30 mm above the HP, horizontal plane से ऊपर है और वर्टिकल प्लेन से 45 mm सामने की ओर है। तो ये क्या है, उसके सेंटर की पोजीशन को इसमें डिफाइन किया गया है। और लास्ट में कह रहा है so its trace also, it means इसके ट्रेस भी क्या है, ड्रॉ करना है, दिखाना है। तो चलिए इसको पहले एनालाइज कर लेते हैं, फिर इसको सॉल्व करते हैं। ओके, because analyse करने से हमें इसके जो रिजल्ट होंगे वो पहले ही पता चल जाएंगे, फिर हमें क्या है, बस उसे ड्रॉ करना है। ड्रॉ करना क्या है, सिंपल प्रोसेस है, अगर चीजें हमें पहले ही पता चल जाएं तो हमें क्या है, इस कंडीशन को सारी फुलफिल कराना है। तो जस्ट लाइक ये हमारा सर्किल है जिसका डाया 55 mm है। अब क्वेश्चन की कंडीशन को हम इस पे क्या है, फुलफिल कराते हैं। तो ये क्या है, हमारा सर्किल है, इसको क्या है, फर्स्ट कंडीशन है कि ये परपेंडिकुलर है वर्टिकल प्लेन से। हमने क्या किया, परपेंडिकुलर कर दिया, आप देख पा रहे होंगे। इस टाइम क्या है, नीचे भी क्या है, दोनों प्लेन से ही परपेंडिकुलर है। तो अब क्या है, सेकंड कंडीशन कह रहा है कि वर्टिकल प्लेन से तो ये परपेंडिकुलर होना चाहिए, बट हॉरिजॉन्टल प्लेन से इसका इंक्लाइनेशन होना चाहिए कितना, 30 डिग्री। तो हमने इसको क्या है, इंक्लाइन कर दिया। अब क्या है, इंक्लाइनेशन हो गया किससे, हॉरिजॉन्टल प्लेन से 30 डिग्री का, और वर्टिकल प्लेन से ये परपेंडिकुलर है। नेक्स्ट स्टेप कह रहा है कि इसका सेंटर है, तो यहाँ पे इसका सेंटर होगा। इसके बारे में डिफाइन कर रहा है कि हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितना ऊपर है ये, 30 mm। तो हमने क्या है, हॉरिजॉन्टल प्लेन से इसके सेंटर को उठा दिया कितना, 30 mm, और वर्टिकल प्लेन से कितना है, 45। It means इससे हमने क्या है, इसको दूर कर दिया कितना, 45 mm। तो अब क्या है, इस कंडीशन में क्या है, जस्ट इसके प्रोजेक्शन देखना है और जो इसके रिजल्ट आए उसे हमें ड्रॉ कराना है। तो अब क्या है, जस्ट आप, आप भी देख पा रहे होंगे, फ्रंट से देखेंगे तो क्या हमें एक वर्टिकल प्लेन पे लाइन दिखेगी, और टॉप से देखेंगे तो हमें क्या है, इलेप्टिकल शेप का सर्किल दिखेगा। ओके, आप भी देख पा रहे होंगे। तो हमें रिजल्ट अभी पता चल गए एनालिसिस करने के पहले ही। तो अब क्या इसको सिंपली ड्रॉ करना है, तो ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे, सिंपल हम एक्स वाई एक्सिस खींचेंगे। तो हमने क्या है, एक्स वाई एक्सिस खींच ली। अब इस सर्किल की सेंटर को हमें फाइंड आउट करना है और फिर ट्रू सर्किल ड्रॉ करना है। तो हम, हमारा सर्किल ये क्या है, वर्टिकल प्लेन, और ये हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन है। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन वर्टिकल प्लेन से इसकी डिस्टेंस कितनी है, यहाँ पे एक पॉइंट ले लेंगे और यहाँ से देखेंगे कि ये हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितनी दूरी पे है था, सॉरी ये वर्टिकल प्लेन से कितनी दूरी पे प्रेजेंट था, 45 डिग्री, 45 mm ये। तो ये क्या है, दूरी हम क्या है जस्ट उल्टा लेते हैं। तो ये क्या है, डिस्टेंस को हम क्या है एचपी में लेते हैं। तो हम यहाँ पे नीचे आ गए कितना, 45 mm। और हमने क्या किया, इस कंपास की हेल्प से कंपास का डायर ले लिया, इसका रेडियस ले लिया, इसका जस्ट 55 डिवाइडेड बाई 2 करके इसका रेडियस ले, ले, ले लिया। उसके बाद क्या है, एक सर्किल ड्रॉ कर दिया। ओके, तो हम क्या है इसको सर्किल ड्रॉ कर ले, लेते हैं। ओके, तो हमने क्या है एक सर्किल ड्रॉ कर लिया। अब सर्किल को क्या है उसके पार्ट कर देते हैं। आप कितना 4 पार्ट कर सकते हैं, 8 पार्ट कर सकते हैं, 12 पार्ट कर सकते हैं। जितने ज्यादा आप पार्ट करेंगे उतने ही ज्यादा जो इलिप्टिकल शेप का सर्किल ड्रॉ करने में उतना ही एक्यूरेट रिजल्ट आएगा। आप जितने कम पार्ट करते हैं तो उसे क्या है, जब मैच कराएँगे तो एक एग्जैक्ट क्या है जो हमारा इमेज बनेगा वो एग्जैक्ट उसमें परफेक्शन कम होगा। तो हम क्या करते हैं इसके 8 पार्ट कर देते हैं। तो इसको क्या करेंगे, इसके पैरेलल लाइन खींच देंगे और इसके परपेंडिकुलर लाइन खींच देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोटेक्टर की हेल्प से 45 डिग्री पे ये मार्किंग करेंगे, यहाँ पे 45 डिग्री पे, यहाँ पे 45 डिग्री, यहाँ पे भी और यहाँ पर भी, इन सारे पॉइंट को इससे मिला देंगे। तो इस तरीके से हमारा जो सर्किल था वो 8 पार्ट में ब्रेक हो गया। अब इसके जस्ट लाइक नाम दे देंगे, 1 2 3 4 5 6 6, उसके बाद क्या है 7 और ये 8 हमने नाम दे दिया। बिकॉज ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में है तो हम इस पे क्या है कोई डैश नहीं लगाते हैं। अब हमारा इतना काम हो गया। अब इसके सारे पॉइंट के प्रोजेक्शन हम ऊपर की ओर डालेंगे। तो हर एक पॉइंट से प्रोजेक्शन ऊपर की ओर डालेंगे स्केल की हेल्प से। तो सिंपली स्केल का यूज करेंगे और इसके परपेंडिकुलर लेंथ को हम ऊपर की ओर खींच देंगे सारे पॉइंट से।
यहाँ से खींचेंगे, फिर खींचेंगे, ये दोनों पॉइंट है, दोनों पॉइंट से ऊपर की ओर खींचेंगे, दोनों ही पॉइंट क्या है, लाइन ओवरलैप होंगी, इन दोनों पॉइंट से खींचेंगे तो ये क्या है, लाइन भी ओवरलैप करेंगी और ये वाली भी खींचेंगे। इस तरीके से हमने क्या है, प्रोजेक्टर लाइन ऊपर की ओर डाल दिए। ओके, अब जो ये इससे हमारा क्या कह रहा था कि हॉरिजॉन्टल प्लेन से कितनी दूरी थी, 30 एम एम, तो हम क्या है वर्टिकल प्लेन पे इसकी ट्रू लेंथ को मेंशन कराएंगे। तो यहां से दूरी कितनी ले लेंगे, ये 30 एम एम, ये 30 एम एम ले लेंगे। और यहां से हम जो ये वाला पॉइंट था यहां से इसको मिला देंगे, तो ये हमारी क्या है, जो ये लेंथ आएगी ये ट्रू लेंथ होगी। इसको हम क्या है इससे मेंशन कर देते हैं। जो भी हमारे फिगर होंगे उनको क्या है हम ब्लैक कलर से यूज करेंगे, या आप अगर बना रहे हैं तो क्या है एच पेंसिल का यूज करेंगे। और जितनी भी ये रेड लाइनें दिख रही हैं वो सब क्या है लाइट पेंसिल का यूज करना है। It means क्या है H three and H four का पेंसिल का यूज कर सकते हैं। अब सिंपली हम इसके क्या जो भी पॉइंट हैं ऊपर उनको मेंशन करा देते हैं। यहाँ पे क्या है सेवन है, यहाँ पे क्या है एट और सिक्स है, it mean six comma eight. यहाँ पे कौन सा है वन एंड फाइव है, वन कॉमा फाइव। और ये क्या है टू एंड फोर है, टू फोर। और यहाँ पे ये कौन सा पॉइंट मिल रहा है, ये थ्री है। Because ये वर्टिकल प्लेन में है तो इस पे सब पे डैश लगा देते हैं। कुछ बुकों में ये क्या है कॉमा करके है, कुछ बुकों में क्या है स्लैश करके है, तो आप दोनों ही यूज कर सकते हैं। स्लैश करना चाहें तो आप इसको स्लैश कर लें। It means क्या है ये दोनों पॉइंट सिक्स वाला पॉइंट और एट वाला पॉइंट यहाँ पे है, यहाँ पे वन एंड फाइव वाला पॉइंट है, यहाँ पे टू एंड फोर वाला पॉइंट है, यहाँ पे थ्री वाला है, यहाँ पे सेवन वाला है। ओके, अब नेक्स्ट इसको क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। फिर क्या कह रहा है कि जो हमारा इसका इंक्लाइनेशन कह रहा है कि 30 डिग्री है, तो इसे क्या है इंक्लाइन करना है 30 डिग्री इंक्लाइनेशन विद एचपी जहां पे मेंशन है। तो बस हमें पता चल जाएगा कि जस्ट हमें क्या है इसका उल्टा यूज करना होता है। एचपी है it means inclination हमें क्या है वर्टिकल प्लेन पे कराना है, तो वर्टिकल प्लेन क्या है ऊपर होता है। तो यहां से हम क्या है एक पॉइंट इसको आगे की ओर बढ़ा लेंगे और यहाँ पे एक पॉइंट ले लेंगे। तो अब इसका इंक्लाइनेशन कितना करना है 30 डिग्री, तो हम यहां से 30 डिग्री पे एक लाइन खींच देंगे। यहाँ पे 30 डिग्री, मान लो ये 30 डिग्री की हमने लाइन खींच दी।
ये कितना है, ये 30 डिग्री की हम, हमने क्या की, ये 30 डिग्री की लाइन खींच दी। ओके, अब ये हमें क्या है, सेंटर पॉइंट मिल गया। अब सेंटर पॉइंट से क्या करना है, इस कंपास की हेल्प से, ये भी हमारा क्या सेंटर पॉइंट था, इस पॉइंट से हम क्या है इस दूरी को मेंशन कराएँगे, ले लेंगे, और यहाँ से क्या है यहाँ पे आएँगे, ये भी यह, ये सेंटर पॉइंट होगा, मार्क कर देंगे तो हमें एक पॉइंट ये मिल जाएगा। फिर ये वाली डिस्टेंस ले लेंगे तो इसको मार्क कर लेंगे तो ये हमारा ये वाला पॉइंट मिल जाएगा। इस वाले डिस्टेंस को ले लेंगे और यहाँ से आएँगे ऊपर मार्क करेंगे तो हमारा ये वाला पॉइंट मिल जाएगा। फिर इस वाले डिस्टेंस को लेके मार्क कर देंगे तो हमारा ये वाला पॉइंट मिल जाएगा। अब ये सारे पॉइंट को हमें यहाँ पे रख के मेंशन करा देना है। ये क्या था, सेवन था, फिर क्या था ये सिक्स और एट, तो ये सिक्स एट है, और ये क्या है वन एंड फाइव, तो वन फाइव, और ये कितना है टू फोर टू फोर, और ये फिर लास्ट में कितना है थ्री। अब क्या है ये नेक्स्ट पॉइंट हमने जनरेट किया है तो इसमें सबके नीचे क्या है वन वन कर देते हैं और इस पे क्या है डैश डैश लगा देते हैं, बिकॉज ये क्या है वर्टिकल प्लेन पे है, सब पे डैश डैश लगा देते हैं। तो हमने डैश लगा दिया है, मतलब वन सीरीज के जो भी नंबर्स थे उन पे डैश लगा दिया, बिकॉज ये, ये क्या है वर्टिकल प्लेन में थे। अब ये सारे पॉइंट हमें मिल गए। अब ये सारे पॉइंट के प्रोजेक्टर लाइन हमें क्या है नीचे की ओर डाल देना है। तो इसके लिए क्या है स्केल का यूज करेंगे और सारे पॉइंट से प्रोजेक्टर लाइन हम नीचे की ओर डाल देंगे। तो क्या प्रोजेक्टर लाइन हम इसको रेड कलर से डाल रहे हैं और ये वाली लाइन को हम क्या है डार्क से उसे ब्लैक कलर, इट मीन्स क्या है आप एच पेंसिल का यूज करके बनाएँगे। ये क्या है रियल लाइन ट्रू लेंथ, इसको क्या बोलते हैं, ये क्या है टी एल ट्रू लेंथ, ये भी क्या है T L true length. Okay, तो अब क्या है इन सारे पॉइंट से प्रोजेक्टर हम नीचे की ओर डालेंगे इस, इससे परपेंडिकुलर। तो हमने क्या है ये खींच दिए, ये खींच दिए, ये खींच दिए, इस तरीके से हमने सारे पॉइंट से प्रोजेक्टर लाइन नीचे की ओर डाल दिए। अब क्या करना है, सिंपली इधर जितने भी पॉइंट हैं सर्किल पे, ये सारे सर्किल के पॉइंट को हम क्या है इधर की ओर प्रोजेक्टर लाइन डाल देंगे। तो सिंपली स्केल का यूज करेंगे और यहाँ पे लेके आएँगे तो ये प्रोजेक्टर लाइन डाल दिए, ये दोनों ये दोनों ही पॉइंट क्या है, एक ही प्रोजेक्टर लाइन पे आ जाएँगे। ये दोनों ही पॉइंट क्या है, एक ही प्रोजेक्टर लाइन पे आ जाएँगे। ये दोनों पॉइंट भी क्या है, एक ही प्रोजेक्टर लाइन पे आ जाएँगे। और इस तरीके से क्या है, सारे पॉइंट से हमने प्रोजेक्टर लाइन डाल दिए। अब सिंपली क्या करना है, इन पॉइंट को वन से स्टार्ट करना है और एक एक को क्या है, इधर ट्रेस लाइन वन वाली और इधर दोनों क्या है, एक दूसरे को क्या है, सारे पॉइंट और इधर से गए हैं ट्रेस लाइन और इधर से भी आई हैं, तो वो एक दूसरे को कहीं ना कहीं पे कट कर रही होंगी। उन पॉइंट को हमें देख के मार्किंग कर देनी है और नाम दे देने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से वन से स्टार्ट करते हैं। वन की ट्रेस लाइन ये है और इधर वन की कौन सी है, हमारी ये है। तो इसको क्या है, हम ये वाला पॉइंट हमारा मिल गया, ये वाली लाइन आई तो ये हो गया, और इधर हमारा ये आई तो ये। फिर सेकंड वाली ट्रेस लाइन ये है और सेकंड वाली ये है, तो हम कहाँ यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिल रहा है। फिर थर्ड की बात करते हैं, तो थर्ड हमारी इधर जा रही है और थर्ड हमारी क्या है, यहाँ पे है, तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिल गया। फिर फोर्थ, फोर्थ हमारी ये है और फोर्थ हमारी ये है। तो इस तरीके से सारे पॉइंट को मिलाते जाएँगे। फाइव है, इधर से आ रही है, फाइव ऊपर से कहाँ है, यहाँ पे मिल रही है। उसके बाद सिक्स, सिक्स वाली ये है और सिक्स वाली ये, ये सारे पॉइंट को हम मिला लेंगे। सेवन वाली ये है और सेवन वाली ये, तो इस तरीके से हम सारे पॉइंट को हमने क्या है इसमें सर्च कर लिया। अब यहाँ पे हमें सारे पॉइंट मिल गए। अब इन एट वाली हमारी ये है और इधर एट वाली कहाँ है, यहाँ ये है। तो इस तरीके से हमें सारे पॉइंट मिल गए। अब यहाँ पे क्या करना है, सारे पॉइंट को एक दूसरे से मिला देना है। तो अब इसको मिलाएँगे कैसे, फ्री हैंड में मिला सकते हैं या फिर आप जब इंस्ट्रूमेंट पढ़ रहे थे तो वहां पे एक डिवाइस थी, इंस्ट्रूमेंट का नाम था फ्रेंच कर्व। तो वहां पे, यहाँ पे आप क्या है फ्रेंच कर्व का यूज करके मिला सकते हैं, जिससे क्या है कि आपका जो रिजल्ट आएगा वो एकदम, उसका जो साइज होगा एकदम सही एक्यूरेट आएगा। तो अगर आपके पास नहीं होता तो फ्री हैंड भी आप सही तरीके से आप बना, बनाएंगे वहां पे। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं मिलाना। वन के बाद क्या है, टू आता है, तो वन हमारा कहाँ पे है, यहाँ पे। उसके बाद क्या है, इसको मिलाना स्टार्ट करते हैं। तो डार्क पेंसिल से आप यूज करेंगे, एच पेंसिल का यूज करके और इसको मिलाएंगे। वन से टू, वन से टू हम आ गए, टू से थ्री तो थ्री आ गए, थ्री के बाद फोर, फोर आ गए, फिर फोर के बाद फाइव, फाइव आ गए, फिर सिक्स आ गए, फिर सेवन आ गए, फिर एट आ गए, और एट के बाद फिर से वन, तो वन आ गए। तो इस तरीके से हम देख पा रहे हैं कि ये क्या है, हमें एक सर्किल ही मिल रहा है। इसको सही थोड़ा सा बना देते हैं। इस तरीके से हमें क्या है, एक इलेक्ट्रिकल सर्किल मिल रहा है। ओके, तो अब ये हमारा क्या हो जाए, इसका ट्रेस लाइन, ट्रेस भी शो कराना है। तो ट्रेस क्या है, ये ये लेंथ हमारी क्या है, ये हमारी लेंथ होगी, ये वाली हमारी लेंथ क्या है, बिकॉज ये हमारी क्या है हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, तो ये हमारा क्या है एच टी हो जाएगा। और ये इसकी क्या है, यहाँ पे ये हमारी क्या है वर्टिकल प्लेन पे है, तो ये हमारा वी टी हो जाएगा। ओके, ये लेंथ। तो इस तरीके से जो है हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए और आगे आने वाले क्वेश्चन में हम और भी चीजें क्या है सॉल्व करेंगे। तो आई थिंक क्या है कि आप लोग इस क्वेश्चन को बेटर तरीके से समझ पाएंगे। अब इसको क्या है हम करते हैं, एनालाइज करते हैं कि हमने जो चीजें करी थी पहले एनालाइज किया था वो इससे मैच कर रही है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या है, हमें क्या दिख रहा था, वर्टिकल प्लेन पे एक लाइन दिख रही थी, तो देखो हमारा रिजल्ट भी क्या है, एक वर्टिकल लाइन दिख रही है। और टॉप से जब देख रहे तो इलेप्टिकल दिख रहा था, तो हमने क्या है यहाँ पे क्या है जो हॉरिजॉन्टल प्लेन पे क्या है एक इलेप्टिकल सर्किल दिख रहा है। तो हमने जैसा एनालाइज किया था वैसा ही हमारा एक्यूरेट रिजल्ट भी आ गया है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ओके, तो इसी तरीके से हम डिफरेंट न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाले हैं आने वाले लेक्चर्स में, जिसको सबसे पहले एनालाइज करना आपको सिखाएंगे। बिकॉज आप अगर एक बार एनालाइज करना जान जाते हैं तो एकदम क्वेश्चन के बिल्कुल गलत होने के चांसेस ही नहीं है और आप उसको क्या है सही तरीके से उसको ड्रॉ कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर को यहीं पे स्टॉप करते हैं। आगे आने वाले लेक्चर में जो डिफरेंट हेक्सागोनल होंगे, पेंटागोनल होंगे और भी डिफरेंट साइज के जो हमारे प्लेन्स होंगे उनको हम ड्रॉ करेंगे। ओके, तो आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। Okay, thank you class.
Thank you for watching. Please subscribe my channel.